आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। बात करेंगे आज GTL Infrastructure के बारे में। गिरावट आ रही है, क्या ये खरीदने का अच्छा मौका है? One of the penny stock, जैसा आपने रिक्वेस्ट किया था उसके अकॉर्डिंगली आपको समझा रहे हैं। जी हां, बहुत जल्द इसमें राइट लेवल आएंगे बाय करने के लिए। बताएंगे क्या है सपोर्ट और क्या होंगे रेजिस्टेंस टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर, और समझाएंगे कि आपकी क्या होनी चाहिए रणनीति GTL Infrastructure के बारे में। आगे आने वाले समय में 5G infrastructure needs सभी की बढ़ेंगी और उसके चलते हुए ये सारे के सारे चीजें इस तरह के स्टॉकों में तेजी आने की उम्मीद रहेगी। आइए चलकर हम विश्लेषण करते हैं इस खबर का। तो सबसे पहले अगर हम फंडामेंटल व्यू देखा जाए GTL का, तो GTL एक Infrastructure कंपनी है जो पर्टिकुलरली टेलीकॉम सेक्टर में काम करती है। और देखिए इसमें एडवांटेज क्या है कि ये कंपनी आने वाले समय में जो इंडिया की फ्यूचर Infrastructure नीड है उसको ध्यान में रख के काम करेगी। शेयर करके आप Infrastructure यूज कीजिए और साथ ही साथ में पे पर यूज के कंसेप्ट के साथ में आपको पूरा Infrastructure अपने पास खरीदने की जरूरत नहीं है, आप अकॉर्डिंगली उसको अपने से काम कर सकते हैं। तो मोबाइल के क्षेत्र में जो भी आगे कंपनीज काम करना चाहेंगी उनको सारे के सारे टावर इनके पास में अट्ठाईस हजार टावर हैं और करीब करीब 22 टेलीकॉम सर्कल में काम करते हैं और इरिस्पेक्टिव ऑफ किसी भी कंपनी को आपको चाहिए सबको ब्रांड इक्वली प्रोवाइड करते हैं। <coughs> तो अगर देखें इनके पास में 70 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर कनेक्टेड हैं at any given point in time और ये करीब करीब 5000 लोगों की एम्प्लॉयड कंपनी है। और अगर इनका कस्टमर बेस देखें तो कोई भी आपके पास टेलीफोन कम्युनिकेशन का चाहे कंपनी हो, इनके साथ में उनका टाई अप जरूर होगा। चाहे आप वोडाफोन करते हो, चाहे आप एयरसेल हो, एयरटेल हो, बीएसएनएल हो, रिलायंस कम्युनिकेशन हो, सबको इनका स्पेसिफिक यूजेज रहता है। देखिए इनकी एडवांटेज है सीएसआर एक्टिविटी में भी काफी हेल्पफुल करते हैं और साथ ही साथ में इनकी कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिलेटिवली अच्छी है जो छोटी कंपनी होने के बावजूद भी। आइए चलकर बात करते हैं आगे कुछ और इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन की। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें यहां पर देखिए GTL Infrastructure थोड़ा सा प्रेशर में है यहां पर। अगर इसका भाव देखेंगे तो देखिए ये ऊपर के लेवल से 130 के लेवल से गिरकर अभी 90 पैसे तक आ चुका है, जो कि एक अगर आप बुलिंजर बैंड को फॉलो करते हैं तो देखिए कितना अच्छा पैटर्न बना है। यहां से ऊपर के लेवल से गया, ज्यादा एक्सटेंशन हो चुका था बुलिंजर बैंड का, मीन तक आया, फिर उसके बाद छोटा रिट्रेस करने की कोशिश की और उसके बाद में फिर से अब इसके ऑलमोस्ट लोअर लेवल पर आ चुका है यहां पर।
तो हो सकता है एक दो दिन और नीचे चले और उसके बाद फिर यहाँ से छोटा सा बाउंस बैक करे। पर क्या होंगे सही लेवल वो हम आपको अभी बताते हैं यहाँ पर। तो डाउन ट्रेंड जो था वो अभी चल रहा है इस स्टॉक में। Infrastructure के ऊपर बहुत स्ट्रेस दिया गया है बजट के अंदर और आने वाले समय में इंडिया को भी 5G रेडी बनना होगा अगर इंडिया को Infrastructure में अपनी पहल करनी है। जैसा यहाँ पर रोड Infrastructure पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, वैसे ही 5G infrastructure mobile network पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि आगे की एंटरप्रेन्योरशिप इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड करती है कि आपकी कनेक्टिविटी कैसी है। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों। अब देखिए Infrastructure सेक्टर में अगर आपको मोबाइल सेक्टर में कोई एक सिंगल यूनिक कंपनी पे निवेश करना है तो this is one of the best bet. बताते हैं कैसे, आइए चलकर कुछ की इंफॉर्मेशन की समझते हैं। उससे पहले जरा इसके क्वार्टर रिजल्ट समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए इस बार भी इनको लॉस जो हुआ है वो मेंटेन्ड है, जिस सेम पेस पर लॉस हो रहा है उसी सेम पेस पर लॉस चल रहा है, इनको अभी थोड़ा सा डिक्रीमेंट है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे कि इनकी ओवरऑल जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो बीस टू हंड्रेड एंड सेवन करोड़ का है कंपेयर टू 171 करोड़ का, उससे पहले 239 करोड़ का था इनका पिछले क्वार्टर में। तो ऑन एवरेज बीस, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड करोड़ के आसपास इनका लॉस चल रहा है रेगुलर बेसिस पर। इसके डिटेल नंबर्स अगर दिखाने हैं तो देखिए according to the print media report इसके जो लॉसेज हैं वो क्वार्टर में प्रीवियस क्वार्टर के अकॉर्डिंगली सेल्स तो बढ़ी है 1.6% 348 करोड़ की, बट एक्सपेंडिचर ज्यादा होने की वजह से इनका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 207 करोड़ की है लॉस के रेफरेंस में। अब एक स्टडी की गई है अटलांटिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट कंपनी के द्वारा, जिसमें उन्होंने आगे आने वाले समय में, में बात की है कि किस तरह से प्लेयर्स जो भारती इंफ्राटेल है, GTL Infrastructure है, रिलायंस इंफ्राटेल है, इन कंपनियों का प्रोजेक्शन क्या होगा 2020 बियॉन्ड। तो ये स्टडी उन्होंने पिछले सात सालों की स्टडी करके और आगे आने वाले पाँच सालों में बताया है कि इनकी प्रोजेक्टाइल क्या होगी 2019 से 2025 तक। और जो स्टडी की गई है वो यहाँ पर ही नहीं, इनके North America, Europe, Australia, Asia Pacific, Middle East, सब मेजर कंट्रीज में उन्होंने डाटा कलेक्ट किया है और उसके बाद इन्होंने ये स्टडी को पब्लिश किया है। अब देखिए आने वाले समय में अगर यहाँ पर बात करें तो सीएजीआर जो है डबल डिजिट ग्रोथ करेगा, जो कि एक बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस होगा। तो सीएजीआर की अगर यहाँ पर बात करें तो वो कह रहे हैं कि यहाँ पर सीएजीआर को 10% से ज्यादा ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी है। तो जो स्टॉक मार्केट के लिए एक बहुत अच्छा फिनोमिनल ग्रोथ होता है, हर साल दर साल पिछले 10 साल का बेस लगाया तो 10% इंक्रीमेंटल ग्रोथ दिखाई देगा यहाँ पर।
कुछ चैलेंजेस भी हैं जो बताए गए हैं यहाँ पर, जैसे कोई नए प्लेयर आते हैं वो डिस्टर्ब कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इंडिया में जियो का कनेक्शन शुरू हुआ और वहां से उन्होंने सारी कंपनीज का बिजनेस को डिस्टर्ब कर दिया और सब लोग अपने पैसों को कम करने लगे in terms of to retain the customer. तो अब ये स्टेबिलिटी आ चुकी है उसमें कस्टमर बेस के रेफरेंस में, और रिलायंस जियो भी अपने आप को थोड़ा सा प्रॉफिटेबल बनाना चाहेगा क्योंकि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आ चुके हैं वहां पर, तो वो एक बढ़िया प्रपोजिशन बनेगी यहां पर आने वाले समय में। जो टेलीकॉम सेक्टर के पावर सिस्टम डिटेल है उनकी इन्होंने स्टडी की है, उसके अकॉर्डिंगली बताया गया है कि जो Infrastructure है उनके अंदर एफिशिएंट पावर यूटिलाइजेशन की रिक्वायरमेंट है, वो एक वन ऑफ द बॉटलनेक है जो यहां पर आगे आने वाले समय में इसको हेल्प करेगी। अब गवर्नमेंट रेगुलेशन है, अदर डेवलपमेंट होंगे और इनकी काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी based on the market trend, क्योंकि मार्केट में हमेशा चीजों को ऊपर ले जाना कोशिश होता है। जैसे आपको अगर स्पीड शुरू से देखे हो तो पहले आपका टू जी स्पीड पे नेट चला करता था, लोग बाग वहां पर भी ब्राउजिंग करते थे। उसके बाद में पहले तो मोबाइल पे था ही नहीं नेट। सबसे पहले आप हम बताते हैं, आपको शायद याद हो, पहले आपको बीएसएनएल का लैंडलाइन कनेक्शन लेना होता था और उसके साथ में फिर आपको एक बीएसएनएल का मॉडेम मिलता था और वो उससे आपको लैपटॉप कनेक्ट किया जाता था। तो ये थी पहले टेक्नोलॉजी। अब देखिए, अब घरों घरों में हर छोटे छोटे बच्चे के पास अब मोबाइल फोन आ चुका है और उसमें नेट अवेलेबल है, और वो नेट की स्पीड भी देखिए यहाँ पर फोर जी नेट अवेलेबल है और आने वाले समय में बहुत जल्दी ये फाइव जी नेट भी कंपैटिबल हो जाएगा। तो अगर देखें यहाँ पर आगे आने वाले समय में ये बहुत अच्छी, अगर आपको रिपोर्ट की इंफॉर्मेशन देखनी है तो इनका कॉन्टैक्ट एड्रेस और वेबसाइट दी हुई है, आप उनको फॉलो कर सकते हैं। बट इस रिपोर्ट के accordingly GTL infrastructure is one of the leader in the segment, क्योंकि यहां पर इनके पास में क्लाइंट बेस जो है वो बहुत बड़ा है। भारती इंफ्राटेल ज्यादातर अपने लिए काम करता है, रिलायंस इंफ्राटेल वो अपने लिए काम करता है, पर GTL infrastructure across the globe उन्होंने अपने डिफरेंट डिफरेंट कस्टमर्स के साथ में काम किया हुआ है, जो कि एक अच्छी बात है उनके लिए वहां से देखा जाए तो। तो बायर्स और सेलर की जद्दोजहद में अभी सेलर्स का पलड़ा भारी है, कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट लग रहा है, जिसके चलते हुए अभी कुछ लोगों को शायद अगर उन्होंने गलत लेवल पर एंट्री की है तो अभी थोड़ा पैनिक भी हो रहा होगा। दोस्तों इसीलिए बोलते हैं चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखिए और वैल्यूएशन को हमेशा ध्यान रखिए, वैल्यूएशन के बेसिस पर ही किसी स्टॉक को खरीदिए। अब जरा कुछ और टेक्निकल एनालिसिस करते हैं इसका और बताएंगे क्या होना चाहिए। तो देखिए दिन भर एक्टिविटी हुई, कभी नीचे कभी ऊपर, नब्बे पैसे और पिचानवे पैसे के बीच में सारे दिन ये घूमता रहा है यहां पर। अब एक चीज आपको इसमें समझाना चाहेंगे दोस्तों, ये चीज आपको टेक्निकल एनालिसिस खुद भी आना चाहिए, धीरे-धीरे सीखेंगे तो अच्छा रहेगा। यहां से अगर आप फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट निकालें तो देखिए जो अब ये वापस जाएगा तो इसका सबसे पहला रेजिस्टेंस जो है वो एक रुपए के आसपास इसका रेजिस्टेंस रहेगा, क्योंकि इसने ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट तोड़ दिया है तो इसका जो पहला नेक्स्ट मेजर सपोर्ट रह सकता है वो अस्सी पैसे का रह सकता है यहां पर, जहां पर काफी अच्छी डिमांड है। तो देखिए आपको जब भी कोई भी स्टॉक खरीदना है, स्पेशली Penny Stock, पहली बात लिमिटेड पैसा निवेश करेंगे उसमें। दूसरी बात, हमेशा स्टैगर मैनर में खरीदिए, लेट द अपॉर्चुनिटी गो, कोई बात नहीं है, मौका फिर मिलेगा। कुछ लोगों ने सोचा होगा एक रुपए के ऊपर पहुंच गया, अब खरीदते हैं, अब खरीदते हैं, अब देखिए यहां पर उनका Price एक रुपए से ज्यादा हो गया। तो इसलिए जरूरी नहीं है आपको हर स्टॉक को चेज करना है। हमारे पास में 2000 से ज्यादा वीडियो हैं, आपको अलग-अलग वीडियो के रेफरेंस में जो स्टॉक का एनालिसिस चाहिए वो देखिए। और अगर और Penny Stock करने हैं तो हमने एक चैनल शुरू किया है Penny Stock News Trade, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर हम ज्यादातर Penny Stock के अब एनालिसिस फ्यूचर में करेंगे। तो ये जो सिंपल कंक्लूजन है इसका, यहां पर 80 पैसे के आसपास इसका बहुत अच्छा डिमांड जोन है। यहां पर आप इसका थोड़ा सा खरीदने की कोशिश कीजिएगा, स्टैगर्ड मैनर में अच्छा वैल्यू मिलेगा आपको लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। और जैसा बताया बुलिंजर बैंड ने काफी अच्छा पैटर्न दिखाया है, ऊपर से लेकर नीचे तक आ चुका है। ये 90 पैसे के अभी आसपास घूम रहा है, एक दो दिन और नीचे जाएगा और 85 और 90 पैसे के आसपास यहां से सपोर्ट की उम्मीद है इसको आने वाले समय में। तो जैसा हम हमेशा बोलते हैं दोस्तों, स्टैगर में खरीदिए, पहला लेवल आपका एंट्री 80 पैसे के आसपास होना चाहिए और कुछ अपना कंटीजेंसी के लिए रखिए ताकि आपके पास कैश रिजर्व रहे और अभी कभी मार्केट में नीचे रिएक्शन आता है तो उसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिले इसको कॉस्ट को एवरेज करने के लिए। तो कंक्लूजन की बात सिंपल है, जैसा हमने लेवल्स को बताया उन पे खरीदिएगा आप अगर आपको इंटरेस्टेड है GTL Infrastructure में। बुलिश व्यू है, हमारा भी बुलिश व्यू है इस स्टॉक में, और हमारा टारगेट आने वाले 3 साल में अगर आप इसको होल्ड कर सकते हैं तो ये 8 रुपए तक का आपको टारगेट देगा। बाय करिए और होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा स्टॉक बनेगा आपके लिए। दोस्तों अगर स्टॉक मार्केट में लर्निंग करनी है या फिर आपको Intraday Trading कर कर पैसे कमाना है तो उसके लिए चीजों की बारीकियों को समझना होगा, देखना होगा कैसे ट्रेडिंग की जाती है, क्या किया जाता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसके लिए आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं bhavnadhir number seven at the rate Gmail dot com. दो वर्कशॉप हैं, technical future and option trading और बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत।